जब आपकी मरने की हालत हो और आपको कुछ खाना है मांस, तो वो फिश हो सकती है वो।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। Bharat Singh walia ने एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया है, या कह सकते हैं कि Bharat Singh walia ने अपनी ज़िंदगी का खुलासा किया है। प्लस दोस्तों आज हम बात करेंगे rohit khatri और Abhishek Yadav की करंट फिजिक अपडेट के विषय में। प्लस mukesh singh gahlot ने मैन फिजिक कैटेगरी के बॉडी बिल्डर के लिए और एक नॉर्मल बॉडी बिल्डर के लिए स्पेशल टिप्स दिए, तो उसको भी सुनेंगे। तो दोस्तों हमारे पहले बॉडी बिल्डर हैं rohit khatri. दोस्तों rohit khatri की तरफ से काफ़ी टाइम से अपडेट नहीं आ रही थी, लेकिन दोस्तों हम rohit khatri के अपडेट लेके आ चुके हैं। आप सभी को जानते हैं कि rohit khatri और सोनिया सिंह है प्रेजेंट टाइम में थाईलैंड में, वो अपना हनीमून मना रहे हैं दोस्तों। लेकिन rohit khatri अभी भी अपने वर्कआउट में फोकस कर रहे हैं, अपनी बॉडी पर ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि आप सभी को जानते हैं कि rohit khatri को इस साल तीन कॉम्पिटिशन खेलने हैं, शेरू क्लासिक, अमेचर ओलंपिया और आर्नोल्ड क्लासिक। दोस्तों आप सभी को मालूम है कि जून में होने वाला शेरू क्लासिक और rohit khatri खेलते हैं मैन फिजिक कैटेगरी से, लेकिन वो इस साल क्लासिक फिजिक कैटेगरी से भी पार्टिसिपेट करेंगे। तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि Rohit Khatri incline dumbbell press exercise कर रहे हैं। ये एक्सरसाइज आपके अपर चेस्ट की होती है। दोस्तों यदि आप लोगों को भी अपना अपर चेस्ट इंप्रूव करना है तो इस एक्सरसाइज को अपने एक्सरसाइज के शेड्यूल में इंक्लूड कर सकते हैं। दोस्तों अब हम आपको rohit khatri का प्रेजेंट टाइम का वेट बता देते हैं। प्रेजेंट टाइम में इनका वेट है नाइन्टी के जी। आप लोगों को दोस्तों अब हम rohit khatri की कंप्लीट फिजिक दिखा देते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि rohit khatri ने अपनी फिजिक शेयर की है। इन्होंने काफी अच्छा वर्क अपने बॉडी के ऊपर कर रहे हैं, जिस प्रकार से गेनिंग फेज में अपने चल रहे हैं, अपना बॉडी वेट भी बढ़ा रहे हैं और प्रत्येक बॉडी की मसल मास में भी अच्छा खासा काम कर रहे हैं। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि क्या rohit khatri इस बार शेरू क्लासिक में गोल्ड मेडल जीत पाएंगे कि नहीं जीत पाएंगे? आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। तो दोस्तों अब हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारे नेक्स्ट बॉडी बिल्डर है Abhishek Yadav. दोस्तों Abhishek Yadav की तरफ से अपडेट आ चुकी है कि वो प्रेजेंट टाइम में अपने गेनिंग फेज में चल रहा है, वो भी पार्ट टू में। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Abhishek Yadav काफी ज्यादा हार्ड इंटेंस वर्कआउट कर रहे हैं अपनी अपर बॉडी में। प्रेजेंट टाइम में ये let's pull down exercise कर रहे हैं। दोस्तों ये एक्सरसाइज आपके अपर लेट्स की होती है, जिस प्रकार से वाइड एंगल पकड़े हैं। यदि ये क्लोज ग्रिप पकड़े होते तो ये लोअर लेट्स की एक्सरसाइज होती, जिससे कि इनकी ऑल ओवर let's भी इंप्रूव होती। लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Abhishek Yadav अपने let's real dealt में काफी अच्छा वर्क कर रहे हैं। दोस्तों हम आपको आगे Abhishek Yadav के कंप्लीट फिजिक भी देखेंगे, लेकिन उन्होंने यहाँ पर इस वीडियो को इसलिए शेयर किया कि उन्होंने अनाउंसमेंट किया कि उनकी क्लासिक फिजिक कैटेगरी में आप सभी को जानते हैं कि दोस्तों इस बार Abhishek Yadav classic physique category से भी खेल रहे हैं, इसलिए उन्होंने अपनी कंप्लीट फिजिक को दिखाने के लिए इस वीडियो को शेयर किया, जिसमें आप देख सकते हैं कि Abhishek Yadav की जितने अपर बॉडी में इंप्रूवमेंट है उतना ही लोअर बॉडी में भी इंप्रूवमेंट है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उनके अट्ठाईस में सेपरेशन अभी से दिख रहा है। आप सभी को जानते हैं कि Abhishek Yadav इस बार खेलेंगे मैन फिजिक कैटेगरी, प्लस क्लासिक फिजिक कैटेगरी से भी। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि क्या Abhishek Yadav अपनी इस फिजिक के साथ, आप यहाँ पर देख सकते हैं उनके थाई के पास की कंप्लीट सेपरेशन दिख रहा। हाँ, अभी आपको उस प्रकार से सेपरेशन नहीं दिखेगा क्योंकि अभी इनके बॉडी में फैट परसेंटेज और वाटर होल्ड ज़्यादा है। लेकिन दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है क्या Abhishek Yadav अपनी इस सिमेट्री, कंडीशनिंग और सेडेड बॉडी के साथ शेरू क्लासिक में गोल्ड मेडल या प्रो कार्ड हासिल कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे? आप हमें कमेंट करके जरूर बताएंगे। तो दोस्तों अब हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर या सबके प्यारे गुरुजी से कुछ स्पेशल टिप्स सुन लेते हैं बॉडी को डेवलपमेंट करने के लिए।
वेटेड कार्डियो नए एथलीट्स के लिए ये टर्म थोड़ा नया हो सकता है, लेकिन जो चैंपियंस वो जानते हैं। जिस दिन भी आपका लाइट ट्रेनिंग डेज हैं उसमें आपको इसको कभी कभार अप्लाई कर सकते हैं। सेम मसल ग्रुप के अंदर डिफरेंट एक्सरसाइज का एक सर्किट बना के, या तो जैसे एक आइसोलेशन मूवमेंट और एक कंपाउंड मूवमेंट, फिर आइसोलेशन फिर कंपाउंड मूवमेंट, जैसे इस वीडियो में दिखाया गया है, या तो इस तरीके से कर सकते हैं। इसके छः सेट रहेंगे, एटलीस्ट पंद्रह से बीस रैप और छः सेट। ये थर्टी मिनट का आपका कार्डियो सेशन भी हो जाएगा और आपका मसल भी ट्रेन हो जाएगा। या इसको आप फुल बॉडी वर्कआउट भी कर सकते हैं, डिफरेंट बॉडी पार्ट्स के लिए अलग अलग एक्सरसाइज इसी तरीके से आप करके छः सेट पंद्रह से बीस रैप के, ये थर्टी मिनट का इंटेंस कार्डियो भी हो जाएगा आपका और फुल बॉडी ट्रेन भी हो जाएगी। आप करके देखेंगे, बहुत ज़बरदस्त इफेक्टिव रहेगा आपके लिए। Thank you. Front shoulders को ट्रेन करने के लिए ये चार मूवमेंट इस वीडियो में दिखाए हैं। ख़ास तौर से मेंस फिजिक एथलीट आपके लिए तो फ्रंट शोल्डर और वेस्ट का रेशियो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। हालांकि बॉडी बिल्डिंग में उतना ही मैटर करता है, लेकिन मेंस फिजिक एथलीट्स का खास तौर से शोल्डर ब्रॉड होना बहुत ज़रूरी है। ये चार मूवमेंट है, इनमें से कोई भी दो मूवमेंट आप पकड़ेंगे और up to the failure heavy weight से जो आपके लिए मैक्सिमम बारह से सोलह रैप आ जाएँ, उससे चार से छः सेट आप लगाएंगे। दो मूवमेंट इनमें से कोई भी ले लो, आप फ्रंट शोल्डर बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और फ्रंट शोल्डर स्ट्रॉन्ग होने की वजह से आपकी बेंच भी इम्प्रूव कर जाएगी। Thank you.
तो दोस्तों अब हम सुन लेते हैं कि Bharat Singh Walia वेजिटेरियन है कि या नॉन वेजिटेरियन। इसके विषय में उन्होंने कुछ पॉइंट बताए कि वो कब नॉन वेज खाते हैं और दोस्तों उन्होंने ऐसी बात क्यों कही है इसका रीजन भी बताएंगे। लेकिन पहले दोस्तों आप Bharat Singh Walia की बातें सुन लीजिए।
क्या हाल है मित्रों, जय श्री राम। मेरी पिछली स्टोरी से बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए हैं। मेरे बहुत सारे भाइयों के और बहनों के मैसेज ये आए हैं कि करना क्या है, फिर पूरी वेजिटेरियन बॉडी बन जाएगी कि नहीं बन जाएगी। सो, जो ये साइज, मसल सब कुछ आप देख रहे हैं, that is pure vegetarian. मेरी तबीयत खराब हुई थी during the prep and I had nothing to eat in Columbus और मैं बहुत कॉन्स्टिपेटेड हो गया था, जो मैं कभी होता नहीं हूँ, आज तक नहीं हुआ। Weather change, maybe travel, maybe The the protein shake and the paneer जो मैं खा रहा था वहां पे शायद वो ठीक नहीं था। So I had to eat it. ऐसा नहीं है कि उसके बिना नहीं हो पाता, हो रहा था बिल्कुल, उसके बाद भी हुआ है, उससे पहले भी हुआ है। सो vegetarian आप पूरा कंप्लीटली कर सकते हैं, लेकिन जब आपकी मरने की हालत हो और आपको कुछ खाना है मांस, तो वो फिश हो सकती है, वो सी फूड हो सकता है। That is much better than the animals living around us, because mammals को खाना बिल्कुल बहुत बुरा है, बहुत ज्यादा बुरा है। And fishes they are into some other realm, उनकी जिंदगी ही अलग है, समझ रहे हो। उनको उन जैसे हम हवा में सांस ले रहे हैं तो वो पानी में सांस लेती है। So are they are in different realm, and if you have to like dying situation, you have to survive, then you can have it. जय श्री राम।
दोस्तों Bharat Singh walia ने अपनी मछली खाने और ना खाने से रिलेटेड वीडियो उन्होंने क्यों शेयर किया, इसका रीजन हम आपको बता देते कि प्रेजेंट टाइम में आप जो वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो में Bharat Singh walia बोले कि जिसको भी Bharat Singh walia की तरह फिजिक चाहिए तो आप उनसे कोचिंग डायरेक्ट ले सकते हैं, किसी दूसरे कोच के पास जाके ये ना कहे कि उनको Bharat Singh walia की तरह बॉडी बनानी है, क्योंकि वो आपको गलत गाइडेंस दे सकते हैं। तो दोस्तों जब Bharat Singh walia ने अपने इस वीडियो को शेयर किया तो उसके नीचे जो कैप्शन होता है उसमें लिखा था कि वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों प्रकार की वो आपको डाइट तैयार करके देंगे, दोनों प्रकार के बॉडी बिल्डर की body same to same Bharat Singh Walia की तरह तैयार करवा देंगे। तो दोस्तों इसी के बाद से काफी सारे कमेंट आने लगे कि क्या आपको नॉन वेज का नॉलेज है, जिस प्रकार से आपने लिखा कि वो वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों प्रकार के बॉडी बिल्डर को कोचिंग देंगे। तो दोस्तों इसी के बाद Bharat Singh walia ने अपने दूसरे वीडियो को शेयर किया जिसके विषय में उन्होंने बताया कि हम मछली खा सकते हैं कि नहीं खा सकते, हम कौन सा नॉन वेज ले सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों ने Bharat Singh walia की नॉन वेज से रिलेटेड बातें सुन ली, उन्होंने क्या रीजन बताया आपने इसको भी सुन लिया। अब आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या Bharat Singh walia सही बोल रहे हैं कि गलत बोल रहे हैं। तो दोस्तों आप लोगों को इसी प्रकार नॉलेजफुली वीडियो और बॉडी बिल्डर और कंपटीशन से रिलेटिव अपडेट सबसे पहले चाहिए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, like and subscribe.